लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए मैं ये जाहिर रूप से कहना चाहती हूँ याँ अमराथी मत्यम और हिंदी मत्यम है प्रीत मुंडे या पंकर्जा मुंडे ने कभी भी कोई भी मंतरी पत्त की मांग ही नहीं कोई भी नेता से हम मिले नहीं, ये बाते गलत है कि हम कोई अपेक्षित प्रवास कर रहे थे उस पद की तरफ जाने के लिए और ये भी बहुत सही मैं बताना चाहूंगी कि प्रिक्तम मुंडे का नाम चल रहा था क्योंकि इस महराश्रे में कोई भी पद आने वाला हो तो नैचरिली मुंडे का नाम चलता है जैसे विदान परिश्यद और राज्यसभा के लिए मेरा भी चला तो ये नाम चल रहा था और जब ये नाम चल रहा था और कुछ नाम चानब सामने आए वेसे हिना गाविजी का भी नाम चल रहा था उनके भी पिता मंतरी रहे हैं वो भी भारती रिंता पार्टी में इतने सालों पहले आये हैं, उनका भी नाम चल रहा था, तो ये एक प्रितम मुंडे का नाम चल रहा था और नहीं हुआ ऐसा नहीं है, बहुत लोगों का नाम चल रहा था और नहीं हुआ ये है, पर यहाँ लोगों के थोड़ा जाधा प्र और प्रभाव होने से रियक्शन होती है, मैं यह कहना जाओंगी, हमने कोई मांग नहीं कीती, और हमें पार्टी के निरनेयों से कोई अपत्ती होने का कोई कारण नहीं, जो भी चुने गए हैं, आज मंत्री मंदल में, पुरे देश में, मैं उनका अभिनंदन करती हूं, और कोश भिच्छा देती हूं, उनको शुपकामना हैं देती हूं कि बहुत अच्छा काम करें, और मोदी जी ने जो विश्वास उन पर रखा है, उसके लिए ख़रे उतरें, कि मैं यह साफ कहती हूं, मेरे मन में इसमें कोई अपत्ती नहीं है, यह पार्टी का निरनेयों है, सालों तक जो वोटर रहा है, उसका तोड़ा प्रेशर होता है, तो नेचरली समर्थकों में तोड़ा सा नेगेटिविटी है, यह मैं कैसे ना कार सकती हूं, पर उसका मुझ से या मेरे परिवास में कोई नेगेटिविटी उसमारग ने.